नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको आलू आलू दोस्तों आपको हर जगह हर घर में मिल ही जाएगा और आपके घर में भी होगा। तो इससे मैं आपको आज दाद खाज खुजली का इलाज करने का तरीका बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों इसमें एक एंटी फंगल जो कि गुण होता है, जो कि हमारे शरीर के लिए, स्किन के लिए बहुत ही बढ़िया माना जाता है, जिससे कि जो दाद खाज खुजली होगा या फिर पूरे शरीर में खुजली हो या फिर कहीं कहीं पर दाद हो, उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया है। दोस्तों आपको करना क्या है, बिल्कुल ही आसान तरीका है और बिल्कुल सुरक्षित है। आपको इसे काट लेना है, मिक्सी में पीस लेना है और इसका रस निकाल लेना है और फिर उसे खाली पेट सुबह पीना है। लगातार सात दिन तक पीना है, ज़्यादा नहीं पीना है और 100 एम एल से लेकर 150 एम एल तक होना चाहिए और इसे लगातार यूज़ करना है सात आठ दिन तक, जिससे कि आपका एंटी फंगल जो, फंगल जो है बिल्कुल ठीक हो सके। दोस्तों अगर fungal infection बहुत पुराना है तो आपको इसे लगातार तीन महीने तक इस्तेमाल करना होगा। और बच्चों को अगर ये दे दे सके तो बहुत बढ़िया है। अगर बच्चों को भी fungal infection है तो दे सकते हैं, लेकिन 10 साल से छोटे बच्चों को मत दीजिएगा, उनसे नहीं पिया जाएगा ये। और दोस्तों इसे आप लगा भी सकते हो, पीस कर आप इसे लगा भी सकते हो। अगर आप उसमें हल्का फुल्का नमक डालना चाहो टेस्ट के अनुसार, तो आप जो पीना है उसमें बता रहा हूँ आपको, लगाने वाली जगह पे मत डालिएगा। जो पीना है उसमें हल्का फुल्का नमक भी डाल सकते हो आप। दोस्तों ऐसी ही वीडियो आपको अगर पसंद है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में घंटी वाले निशान को दबाना ना भूलिएगा। धन्यवाद।